Dear students welcome back. Yes, मुझे पता है मेरे कई स्टूडेंट को, वैसे तो बहुत ज़्यादा लोग इसको देखते नहीं हैं, लेकिन कई मेरे स्टूडेंट जिन्होंने मुझे मेल किया है वो इंतजार कर रहे थे कि सर इस बार देर क्यों कर रहे हैं। बस एक ही कारण है कि आप समझ सकते हैं जब बहुत सारे डायरेक्शन में आपकी एनर्जी जाती है तो फिर यही होता है। So but I am back with weekly current affair. आप इसको वीकली कहना तो चलिए एक जस्ट uh, एक नेम है because अब पंद्रह दिन पे मैं ला पाता हूँ, लेकिन कोई इशू नहीं। इसमें सारे वो uh, हैं फैक्ट्स, इंफॉर्मेशन एंड बहुत सारे टिडबिट जो कि एग्जाम के लिए वर्दी हैं। एक से पंद्रह मई के बीच की लगभग ये इंफॉर्मेशन है। Let us begin कोई और भाषणबाजी के बगैर, जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। इससे पहले क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करें। Still I am inviting you to join the crash course CUET PG के लिए, लेकिन ये इवन UGC NET के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्यों मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ? Because of digital platform की ब्यूटी के चलते आप कभी भी इसको ज्वाइन, अभी भी ज्वाइन यदि आप करते हैं, जबकि ये कुछ महीनों से ये रेगुलर कोर्स चल रहा था, तो आपको 25 जो इसमें टेस्ट हैं वो आपको बोथ ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाते हैं और सारे जो सेशन हैं, जो डाउट क्लियरिंग सेशन है वो रिकॉर्डेड मिल जाते हैं। इवन रिवीजन सेशन जो अभी चल रहे हैं वो भी रिकॉर्डेड आपको मिल जाते हैं। इसलिए आप कुछ भी लूज नहीं करते हैं टाइम के अलावा जो आपने खुद लेट ज्वाइन किया है। तो इसको और लीस्ट कॉस्ट पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेल करें अपना name and Telegram mobile number, इस मेल आईडी पे आगे आपको गाइड किया जाएगा। यदि आप ज्वाइन नहीं कर सकते हैं तो जो best resource PG entrance test CUET PG के लिए हो सकती है, ये दो बुक मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा। आपके चांसेस को काफ़ी बूस्ट करता है, काफ़ी हेल्प करता है। एक तो 1500 MCQ है, जो बेस्ट 1500 MCQ हो सकते हैं जो पिछले साल सारे पूछे गए हैं उनके बेसिस पे, और जो बेस्ट एक गाइड हो सकता है CUET PG के लिए किसी Entrance test के लिए। ये दोनों अमेजन पे किंडल वर्जन अवेलेबल है, बहुत कम कॉस्ट में है इसलिए किंडल पे अवेलेबल है। आप कहते हैं हार्ड कॉपी क्यों नहीं है? क्योंकि हार्ड कॉपी कई गुना महंगा हो जाता है, दो से तीन गुना। अब आइए हम लोग आईआर पे सबसे पहले नजर दौड़ाते हैं, फिर इंडियन पॉलिटी या इंडियन जो सीन होगा उस पर। आपको पता है कि क्वाड की जो बैठक होती है, क्वाड है क्या आप सब जानते होंगे। क्वाड जो है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है चार कंट्री का, जिसमें कि इंडिया के अलावा यूएसए है, जापान, ऑस्ट्रेलिया है। इनकी बैठक जनरली जो है मई में होती है। इस बार भी जो है ये 24 मई को जो है ये शेड्यूल थी सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, और ये लेकिन बैठक नहीं हो पा रही है। और नहीं होने के बहुत क्यूरियस कारण है कि जो बाइडेन जो अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं वो वो आ तो रहे हैं, वो आ रहे थे जी सेवन की बैठक के लिए जो कि 19 से 21 मई, अभी मैं आगे पूछूंगा, अभी वो जापान में हो रही है। लेकिन उसके बाद उनको जो है ऑस्ट्रेलिया जाना था और बीच में उनको पापुआ न्यू गिनिया जो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर में है कंट्री, वहां पे भी उनको स्टॉप ओवर करना था।
लेकिन वो भाग के अपनी कंट्री वापस जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे टसल हो गई है प्रेसिडेंट और कांग्रेस। कांग्रेस यदि आप बोले तो कोई पार्टी नहीं है वहाँ पे, वहाँ के पार्लियामेंट को, इसे अपने यहाँ पार्लियामेंट कहते हैं, संसद, उसको वहाँ कांग्रेस कहते हैं। कांग्रेस जो है ठन गई है कि आपको हम और पैसे नहीं देंगे अपने ऋण को चुकता करने के लिए, क्योंकि आप पहले ही बहुत पैसे खर्च कर चुके हैं। आपको पता है कि पर्स पे जो है कंट्रोल कहीं भी लेजिस्लेचर का होता है, इंडिया में भी है, लेकिन इंडिया और अमेरिका में फ़र्क यह है कि वहाँ पे जो लेजिस्लेचर है वो प्रेसिडेंट के के अंदर में नहीं है। अंदर में तो जब मैं बोलूँ तो प्रेसिडेंट का उस पर कोई उस तरह का कंट्रोल नहीं है जैसे कि इंडिया में या यूके में प्राइम मिनिस्टर का होता है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर सबसे बड़े जो मेजोरिटी दल होता है पार्लियामेंट में उसके लीडर होते हैं, तो पार्लियामेंट में अपनी बात वो मनवा सकते हैं अपने दल के थ्रू, क्योंकि उनका दल को मेजोरिटी होता है। ऐसा वहाँ पे नहीं है। अमेरिका में भी देखिए क्या सिचुएशन है कि जो प्रेसिडेंट है, जो जनता के द्वारा डायरेक्टली चुने जाते हैं, उनकी पार्लियामेंट पे, कांग्रेस पे पकड़ नहीं है, क्योंकि पार्लियामेंट में मेजोरिटी उनकी, उनके पार्टी की नहीं है। तो इसके चलते क्या होती है कि उनको एक टसल होता है, उनको मनवाना पड़ता है, उनको अनुनय विनय करके या आर्गुमेंट करके, निगोशिएट करके मनवाना पड़ता है। इसके चलते वो भाग के जा रहे हैं मनवाने के लिए। वैसे जो है ये 24 मई को होनी थी, अब आगे कभी और होगी। एक और इससे जुड़ा हुआ है क्वाड से कि क्वाड के सभी मेंबर मिलकर के जो है एक नेवल एक्सरसाइज करते हैं, कई सालों से कर ले इसको कर रहे हैं, इसको मालाबार एक्सरसाइज कहते हैं। ये बहुत एग्जाम में पॉपुलर पूछा जाता है। इस बार का मालाबार एक्सरसाइज कहाँ हो रहा है ये मैं पूछ रहा हूँ, और इस बार का हो रहा है अगस्त 11 से 22 सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, वहीं पे जहाँ पे कि क्वाड की बैठक होनी थी। इस डेट को याद कर लीजिए, सिडनी में। जी सेवन समिट जिसका मैंने जिक्र किया, जी सेवन जो दुनिया के सबसे सेवन अमीर कंट्री हैं, America, Canada, UK, France, Germany, Japan, आप समझ सकते हैं इटली, सारे जो रिच कंट्री माने जाते हैं, उनकी जो एक ग्रुप है जी सेवन, जिसमें एक समय में ये जी एट था, एक समय मतलब कुछ साल पहले 2014 के पहले इसमें रसिया भी था, लेकिन रसिया को उन्होंने निकाल <coughs> सॉरी निकाल बाहर किया क्योंकि उसने क्रीमिया यूक्रेन पे कब्जा कर लिया था 2014 में। तब से फिर ये जी सेवन हो गया। एक समय तो ये जी सेवन ही था, फिर जी एट हुआ, फिर जी सेवन हो गया। आप यहाँ देख सकते हैं इस वेन्यू को और पढ़ भी सकते हैं कि ये कहाँ हो रहा है। तो ये जो है हो रहा है यस, जहाँ पे कि बम बरसाए गए थे 19 से 21 मई को हिरोशिमा जापान पे हो रहा है। अब देखिए कितना दुनिया कितनी बदल चुकी है। वही अमेरिका जो जी सेवन का लीडर है वो हिरोशिमा में जापान के साथ मिलकर के बैठक कर रहा है जी सेवन का, और जापान उसकी जो अध्यक्षता कर रहा है, जापान जो है चेयर है जी सेवन का इस साल के लिए। जो चेयर होता है उसी की हम मीटिंग होती है, आपको पता है। जैसे जी ट्वेंटी की बैठक इंडिया में इसलिए हो रही है कि जी ट्वेंटी को चेयर इंडिया कर रहा है, या जैसे ब्रिक्स की बैठक जो है साउथ अफ्रीका में इसलिए होगी कि साउथ अफ्रीका उसका चेयर कर रहा है। तो जो चेयर होते हैं जो कंट्री, वहीं पे जो है उस साल की समिट होती है उस ऑर्गेनाइजेशन की।
अब मैं पूछ रहा हूं ग्लोबल शील्ड फंड जो है ये किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है? ये जी सेवन से रिलेटेड है। ये फंड है क्या? ये क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए जी सेवन आगे आई है खुद कि हम एक ग्लोबल शील्ड फंड बना रहे हैं और इसकी मैकेनिज्म हम तय करेंगे। यदि इसके तहत कोई भी डेवलपिंग कंट्री यदि क्लाइमेट चेंज या कोल या मीथेन से हट करके ग्रीन एनर्जी अपनाता है तो उसको हम सपोर्ट करेंगे। वैसे इस पे एका नहीं है क्योंकि इसके जो टर्म्स कंडीशन है वो डेवलपिंग कंट्री लाइक इंडिया और चाइना इन सबको मंजूर नहीं है। वो जो है एक लॉस एंड डैमेज फंड एक अलग तरीके से बनाने की बात उन्होंने कॉप 27 में की थी, C O P twenty seven. C O P twenty seven कहाँ हुआ था? यस, इजिप्ट के शर्म अल शेख में। तो यहाँ ये भी जान लीजिए कि जो अगला कॉप होने वाला है, कॉप क्या होती है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जो बैठ करके क्लाइमेट चेंज पे चर्चा करते हैं, स्ट्रेटजी बनाते हैं, कैसे मिटिगेट करें, कैसे अडाप्ट करें क्लाइमेट चेंज से। तो वो हर साल उनकी सालाना बैठक होती है, हर कंट्री उसमें लगभग शामिल होते हैं, उसको कॉप कहते हैं। वो कॉप 28वां कॉप जो है वो दुबई में होने वाला है। Who is the PM of Fiji? अब ये जेंटलमैन जो है, फिजी एक छोटा सा आइलैंड नेशन है पैसिफिक ओशन में, यस। उसके जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं सितिवेनी राबुका। और ये क्यों मैं पूछ रहा हूं, क्योंकि इन्होंने अभी बड़ा इंटरेस्टिंग एक जो है माफी मांगा। इन्होंने इंडियन से, जो फिजी, फिजी में काफी इंडियन रहते हैं, फिजी में और सूरीनाम में, इन सब में काफी, मॉरिशस में बहुत रहते हैं इंडियन, जो वहाँ पे एक समय में गए थे एज ए लेबर या और भी कारणों से और फिर वहाँ पे बस गए। तो उनके, उनसे इन्होंने माफी मांगा ये कहते हुए कि इन्होंने 87 या 89 में इन्होंने, ये मिलिट्री के जनरल टाइप के थे, मतलब या सेकंड थर्ड रैंक पे, उन्होंने कू किया था, कू करके मतलब विद्रोह करके इन्होंने सत्ता हथियाई थी। उस समय में बहुत इंडियन को परेशानी हुई थी, काफी लोग भाग गए थे फिजी से, तो उन सबसे इन्होंने माफी मांगी अभी हाल में। तो एक अच्छा गेस्चर है। Who is the president of Turkey? ये जेंटलमैन जो है प्रेसिडेंट है टर्की के, इन, और अब यही से नहीं है, 20 सालों से ये प्रेसिडेंट बने हुए हैं। इनका नाम है रिसेप तैयप एर्दोगन, रॉदगन जैसे भी पढ़िए इसको, औरदगन, औरदन भी पढ़ते हैं कई लोग। तो औरदन जो है, अब ये औरदन क्यों इतने फेमस हैं? क्योंकि ये बड़े ही स्ट्रांग मैन माने जाते हैं। और टर्की एक समय जब कमाल मुस्तफ़ा अतातुर्क, जो जो मॉडर्न इटली के निर्माता माने जाते हैं, उन्होंने इसको सेकुलर बनाया था। वैसे ये तो आपको पता है कि ऑटोमन एम्पायर का ये सीट है, इस्तांबुल में उसकी राजधानी होती थी, और ये मुस्लिम काफ़ी वहाँ पे हैं, मेजोरिटी में है। लेकिन कमाल अतातुर्क ने इसको एक सेकुलर नेशन बनाने के लिए कि नहीं, यहाँ क्योंकि क्रिश्चियन भी काफ़ी, आपको पता है टर्की एक अजीब कंट्री है जो आधा एशिया और आधा यूरोप में है। एक समय में इसको सिक मैन ऑफ यूरोप भी कहा जाता था, तो इसको ना यूरोप का भी पार्ट माना जाता है और एशिया का भी, और ये नाटो का भी मेंबर है, ओनली कंट्री जो एशिया में पड़ता है नाटो का मेंबर है। तो इसके चलते इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस है। लेकिन एर्दोगान जो है, एर्दोगान कह लीजिए, ये बहुत ही, इन्होंने बहुत ही कम्युनल वे में, मतलब कम्युनल वे या मुस्लिम वे में कंट्री को ले जाना चाहते हैं। इन्होंने बहुत सारे जो जगह पहले मॉन्यूमेंट थे, जैसे सोफिया का जो एक पहले मॉस्क होता था जिसको म्यूजियम बदल दिया, उसको फिर से मॉस्क में उन्होंने बदल दिया। तो उस तरह की चीज़ें ये करते हैं और काफ़ी मतलब डेमोक्रेटिक जो राइट्स हैं लोगों के उसका भी उन्होंने काफ़ी हनन किया है। बहुत ऑथोरिटेरियन वे में इन्होंने सत्ता चलाई है। वैसे दुनिया में इन्होंने कुछ अच्छे काम करने की भी कोशिश की है, जैसे अभी रूस यूक्रेन के वॉर में इनकी भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट रही। इन्होंने यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल के साथ मिलकर के जो ग्रेन ट्रीटी थी, जिसे ब्लैक सी से जो गेहूं और मक्का और ये सब जो अनाज, जौ, बार्ली, ये सब का एक्सपोर्ट होना था, उसके लिए एग्रीमेंट कराया था। आ, लेकिन ये इनकी काफ़ी लोग बुराई भी करते हैं। अभी जो टर्की में भूकंप आया था उसमें इनके रोल को लेके वहाँ के भी लोग काफ़ी दुखी हुए कि उन्होंने अच्छे से जो उनकी मदद नहीं की, जिसमें इंडिया ने ऑपरेशन दोस्त के तहत जो है मदद की थी। वैसे एर्दोगान से इंडिया का संबंध भी बहुत कोई खास अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि ये कश्मीर पे उल्टे सीधे बयान देने के लिए जाने जाते हैं, मुस्लिम लोग कम्युनिटी को खुश करने के लिए। अभी मैं क्यों पूछ रहा हूँ ये सब बातें, इनके बारे में इतना बता रहा हूँ, क्योंकि ये अभी एक इलेक्शन झेल रहे हैं, वहां पे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो रही है और इनके अगेंस्ट में जो खड़े हैं उनको गांधी ऑफ टर्की कहा जाता है और वो सिविल लिबर्टीज और लोगों को डेमोक्रेटिक राइट इन सब देने के पक्ष में है और सेकुलर भी है। देखिए क्या होता है। वैसे फर्स्ट राउंड की जो आ, हुई है, वहाँ दो राउंड में वोटिंग होती है, इसको सेकेंड रन ऑफ या रन ऑफ वोटिंग कहते हैं। तो फर्स्ट राउंड में किसी को विजय नहीं मिला, लेकिन ये आगे हैं अपने प्रतिद्वंदी से। फिर सेकेंड राउंड की वोटिंग शायद 28 मई को होगी, तो देखते हैं क्या होता है, शायद यही बन जाए तो अच्छा हो या बुरा आगे देखा जाएगा। Who is Sachit Mehra? मैं हमेशा जो है जो पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन है जो विदेश में जाके झंडा गाड़ते हैं उनके बारे में बात करते हैं। सचित मेहरा ने भी बहुत बड़ा एक मुकाम हासिल किया है। ये कनाडा के उस पार्टी के प्रेसिडेंट बन गए हैं जो पार्टी वहां रूल कर रही है। जो जस्टिन ट्रूडो जो हैं इसी पार्टी के प्राइम मिनिस्टर हैं, उसके जो प्रेसिडेंट हैं वो बन गए हैं सचित मेहरा। रसिया जो है विक्ट्री डे उन्होंने भी सेलिब्रेट किया। क्यों विक्ट्री डे सेलिब्रेट करता है और किस दिन करता है? ये वैसे तो 8 मई को पूरे दुनिया में होती है, लेकिन वहाँ मॉस्को का जो टाइम है वो एक दिन पीछे हो जाता है, तो वो 9 मई को मनाते हैं। तो चलिए 9 मई ही मान लेते हैं, 8 या 9 मई कुछ भी कह सकते हैं। ये डे वो है जिस दिन उन्होंने नाजी जर्मनी पे कब्जा किया था, जो रेड आर्मी ने उसी दिन हराया था, उस दिन को माना जाता है। और ये बहुत बड़ी विक्ट्री आप समझ सकते हैं, हिटलर की सेना को यूएसएसआर ने, जो रसिया ने, की जो रेड आर्मी थी उसने हराया था। Which press institution won the Pulitzer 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 Prize for public service? देखिए पुलिजर प्राइज जो है जर्नलिज्म के लिए सबसे बड़ी प्राइज मानी जाती है और उसमें कई कैटेगरी में प्राइज दिया जाता है। कुछ इंडियंस ने भी जीता है इसको। उसमें पब्लिक सर्विस के लिए जो जीता है मैं पूछ रहा हूँ वो एसोसिएटेड प्रेस है। अब यहाँ पे आपको समझ में आएगा एसोसिएटेड प्रेस क्या होता है। तो एसोसिएटेड प्रेस या रॉयटर ये सब जो है न्यूज एजेंसी है, मतलब ये कोई ये न्यूज़ फीड करते हैं, सभी जो न्यूज़ चैनल हैं या पेपर हैं उनको ये न्यूज़ देते हैं, मतलब इनका काम ही है न्यूज़ गैदर करना। और ये एसोसिएटेड प्रेस अपने ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए जाना जाता है। तो एसोसिएटेड प्रेस को जो है मिला है पब्लिक सर्विस के लिए, और ये इसलिए मिला है क्योंकि इन्होंने जो काम किया है अभी जो मैरियोपोल में जिस तरह से अटैक किया था रसिया ने और उसका जो पूरा उन्होंने रिपोर्टिंग किया है, उनके इनके बॉम्ब गोलों से झेलते हुए जर्नलिस्ट ने ग्राउंड से रिपोर्ट किया, उसके लिए इनको मिला है। मतलब मारियोपोल यूक्रेन में लड़ाई का न्यूज़ कवर करने के लिए। उसी प्राइज में जो है न्यूयॉर्क टाइम को भी जो है इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए मिला, इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए वो भी जो है रसिया का इन्वेजन जो यूक्रेन पे हो उसकी रिपोर्टिंग के लिए न्यूयॉर्क टाइम्स को मिला है। Name of the strongest cyclone in North Indian Ocean hitting Myanmar and Bangladesh, one of the strongest, करीब 265 किलोमीटर प्रति किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से इसमें जो है ये साइक्लोन लैंडफिल हुआ था, लैंडफॉल हुआ था, सॉरी। देखिए साइक्लोन कैसे बनता है, आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एक चक्रवात इस टाइप से बनता है और इसकी जो ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हवा जो है चक्र में घूमती है, साइकिल में घूमती है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये जो है, जो कि हम लोग नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, मतलब विषुवत रेखा के ऊपर, यहाँ पे ये एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, तो इस टाइप से घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज, मतलब ऐसे। और जो साउदर्न हेमिस्फीयर में देखेंगे तो उल्टा, ये जिस डायरेक्शन में क्लॉक होती है उस डायरेक्शन में घूमते हैं, ऐसे घूमते हैं। तो ये घूमता हुआ चक्र जो होता है वो समुद्र में पैदा होता है और वो बढ़ता है लैंड के तरफ। लैंड पे आते ही ये टूट जाता है, लेकिन जो टूटता है चक्र ना, तो बहुत विभीषिका लाता है, बहुत तेज तूफान के साथ बारिश लाता है और उससे बहुत क्षति होती है। तो अभी जो जो अभी लैंडफॉल हुआ है जिस साइक्लोन का इंडियन ओशन में और जो म्यांमार बांग्लादेश को जिन्होंने काफ़ी क्षति पहुंचाई है, उसका नाम है मोचा, मोका या मोचा कर लीजिए। इसका नेमिंग कैसे होता है नेट पे जाके पढ़ लीजिएगा या चैट जीपीटी पे पढ़ लीजिएगा। मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि किस बेसिस पे साइक्लोन के पहले ही नाम तय होते हैं। अभी तय हो गए हैं कि अब नॉर्दर्न इंडियन ओशन में यदि कोई नेक्स्ट साइक्लोन आएगा तो उसका क्या नाम होगा, वो कैसे रखा जाता है, उस मेल फीमेल जेंडर, बहुत चीजें हैं, आप अल्फाबेट पढ़ लीजिएगा। रिसेंटली एससीओ, एससीओ मतलब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के फॉरेन मिनिस्टर की बैठक कहाँ हुई, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आप अपने एस जयशंकर को यहाँ देख सकते हैं, पाकिस्तान के जो बिलावल अली भुट्टो हैं उसको भी देख सकते हैं। इनकी दोनों की फोटो बहुत वायरल हो गई जिसमें कि वो नमस्ते करते हैं और ये बहुत ही कोल्ड सोल्जर रिस्पांस देते हैं जयशंकर प्राइम मिनिस्टर जो फॉरेन मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के। आप समझ सकते हैं क्यों। तो ये जो बैठक हुई है 4 से 5 मई में पणजी गोवा में हुई है। आपको पता है कि इस साल एससीओ का चेयर कौन है? यस, इंडिया। इसलिए एससीओ की बैठक कहाँ होगी? समिट, जो समिट, ये सब तो बैठक है, मतलब उसके पहले जैसे फॉरेन मिनिस्टर मिले, कोई फाइनेंस मिनिस्टर मिलेंगे, कुछ और स्ट्रेटेजिक टॉक होगी, फिर सभी देश के जो हेड हैं, लीडर हैं, वो मिलेंगे और वो इंडिया में होगी। मोस्ट प्रोबेबली सितंबर में, डेट देख लीजिएगा। इंडिया इस बार जी ट्वेंटी का भी चेयर है, तो जी ट्वेंटी का भी बैठक इंडिया में ही होगी। तो इंडिया में दो बैठक इस बार इंपॉर्टेंट होने वाली, जी ट्वेंटी और एससीओ।
Who is going to become the next World Bank president? और ये जेंटलमैन हम लोगों को बहुत खुशी देते हैं क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन के हैं, वैसे तो अमेरिका में बसे हुए हैं, एक इकोनॉमिस्ट फाइनेंशियल एक्सपर्ट माने जाते हैं और ये बनने वाले हैं वर्ल्ड बैंक के पहले शायद non white president Ajay Banga. Very very proud moment for us. और ये 2 जून को बन जाएंगे, ये तय हो चुका है 2 जून 2023 को अजय बंगा। ये न्यूज़ पढ़ लीजिए। आ, ये तो मैं पिछले वीक का मैं बस छोड़ जा रहा हूँ। जेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये क्या है, जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप जो जी सेवन लेकर के आई है, एक जैसे आपने भी ग्लोबल शील्ड पढ़ा उसी से रिलेटेड ये भी है, पढ़ लीजिएगा। Considered as god god father of, ये जो है ऑटो करेक्ट का कमाल है, AI, artificial intelligence, considered as godfather of AI, who quit Google recently, we are talking about, ये इन्होंने सनसनी मचा दी इस जेंटलमैन ने, जियोफ्री हिंटन। ये जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के गॉडफादर माने जाते हैं और इन्होंने रिजाइन कर दिया गूगल से ये कहते हुए कि मैं जो इतने साल जीवन में करता रहा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ाने का, मुझे लगता है मैं ह्यूमैनिटी के साथ क्राइम कर रहा हूँ, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमैनिटी के लिए खतरा है, अच्छा नहीं है। और इस पर पूरी दुनिया में बहस शुरू हो गई कि चैट जीपीटी या बार्ड या चार्ट बोर्ड जो है, क्या ये दुनिया के लिए अच्छा नहीं है। और उस पर अमेरिका में भी जो है संसदीय कमेटी की बैठक चल रही है, उसमें चैट जीपीटी जो है वो एआई उसको बुलाया गया है उनके चीफ को, और उसमें कई और लोगों को बुलाया गया है एक्सपर्ट को, और ये जानने की कोशिश की जा रही है क्या इस पे हमें रोक लगानी चाहिए या इसके कोई रेगुलेटरी मैकेनिज्म होनी चाहिए कि एक सीमा से अधिक जो है ये उस तरीके से ना ऑपरेट करे जिससे कि लोगों को हार्म हो, लोगों के इंटरेस्ट। कई लोग कहते हैं कि ये बहुत जॉब को खा जाएगा, ये भ्रम फैलाएगा, ये सूचना को और जो है पोस्ट ट्रूथ वर्ल्ड को और पुख्ता करेगा। ये, ये सच भी है। यदि आप चैट जीपीटी यूज करते तब आपको समझ में आएगा। मैं तो बहुत एक्सटेंसिवली यूज करता हूँ, मैं अभी आपको बता रहा हूँ चैट जीपीटी। आप लोगों में से जो नहीं जानते हैं वो इसका डाउनलोड कर लीजिए, ऐप भी डाउनलोड कर लीजिए। ये एआई बेस्ड इंफॉर्मेशन है, जब आप उससे इंफॉर्मेशन लेंगे तब आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि आप गूगल पे जब इंफॉर्मेशन लेते हैं तो एटलीस्ट आपको ये पता चलता है कि ये साइट पे ये कहा जा रहा है, ये साइट पे, तो आप उस साइट के बारे में जान के आप थोड़ा ट्रायंगुलेट कर सकते हैं कि वो सूचना सही है नहीं है। यदि कोई साइट किसी पर्टिकुलर मोटिव से नैरेटिव बना रहा है तो वो झूठ भी कह सकता है, आप समझ सकते हैं। लेकिन चैट जीपीटी तो कुछ नहीं बताता, आपको बस बताता है ये सच है। यदि आप पूछोगे कि इंडिया में मुसलमानों की क्या हालत है, और यदि मान लीजिए चैट जीपीटी का कि इंडिया तो बहुत बदमाश है, वो अपने माइनॉरिटी का ध्यान नहीं रखता, वो एक नैरेटिव है। वो हो सकता है कि वेस्टर्न नैरेटिव को गढ़ रहा हो, लेकिन वो वही कहेगा और लोग पूरी दुनिया में पढ़ेंगे कि इंडिया में मुसलमान के साथ अत्याचार होता है, दिस होता है, इस टाइप की बातें। मैं कुछ भी किसी के बारे में, मैं केवल एग्जाम्पल दे रहा हूँ, किसी कोई भी कंट्री में बोलेंगे कि टर्की में जो है इंडियन की क्या हालत है, बोलेगा टर्की में इंडियन को तो बहुत ही परेशान किया जाता है, बहुत ही टॉर्चर किया जाता है। हो सकता है वो सच हो नहीं हो, कुछ पता नहीं है, लेकिन चैट जीपीटी जो कहता है उसको लोग सच मान लेते हैं। केवल एक जो है ये जिसको कहते हैं कि झूठ या भ्रम फैलाना या नैरेटिव क्रिएट करना या पोस्ट ट्रूथ क्रिएट करना, ये एक हार्म है। लेकिन इसके अलावा कई और हार्म है जो चैट जीपीटी जैसे एआई बेस्ड प्लेटफॉर्म के हैं, जैसे कि ये इतने सारे काम कर देता है, वॉइस रिकॉग्नाइज कर लेगा, स्पीच बना देगा, स्पीच आपकी आवाज में कह देगा, ये प्रोग्राम बना देगा, बहुत सारे क्लरिकल काम कर लेता है, होमवर्क करा देता है, एस्से लिख देता है, आपका जो सॉफ्टवेयर है उसके डीबगिंग कर देता है। तो कई जो है रूटीन क्लरिकल काम जो है वो छीन जाएंगे लोगों से, ये सब भी मुसीबत है। और इसके अलावा और कई, तो इसके चलते जो है इन्होंने रिजाइन कर दिया। कितनी बड़ी बात है, इस पे जरा सोचिएगा। ये वाला ये न्यूज देखिए। यूरोप डे कब मनाया जाता है? यूरोप डे जो है वो मनाई जाती है 9 मई को। अभी आपने देखा कि 8 या 9 मई को जो है विक्ट्री डे भी मनाया जाता है और उसी दिन जो है लगभग यूरोप डे भी मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उसी दिन जो है, इसको कैसे पढ़ेंगे, स्कूमैन डिक्लेरेशन हुआ था 1950 में। ये क्या था जरा पढ़ लीजिए, बड़ा इंटरेस्टिंग और एग्जाम में पूछा जाता है। उसी ये जो डिक्लेरेशन था स्कूमैन डिक्लेरेशन, ये French foreign minister Robert Schuman ने किया था 9 मई 1950 को, उसी की याद में इसको मनाया जाता है। उसमें जो है एक कम्युनिटी बनी थी, European coal and steel community, उसमें 6 कंट्री सामने आए। तो उन्होंने कहा था कि हम अपने जो एनर्जी रिसोर्स है कोल और जो स्टील बनाने की, उसको पूल करेंगे और मिल करके हम लोग काम करेंगे कोल एंड स्टील के फील्ड में। और उसी से जो है आगे series of negotiation, series of treaties हुई, इसको पेरिस ट्रीटी भी कहते हैं। और उसके बाद 1992 में जो है मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी होती है और यूरोपियन यूनियन बन जाता है। तो समझिए यूरोपियन यूनियन की बनने की जो गाथा शुरू होती है वो स्कूमैन डिक्लेरेशन 1950 9 मई से होती है, उसी के याद में 9 मई को ये मनाया जाता है। ग्लोबल गेटवे स्ट्रेटजी जो है किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है? ये यूरोपियन यूनियन ने लॉन्च किया है। और ये क्या है पढ़ लीजिए। मतलब एक तरह का एक ग्लोबल गुड क्रिएट करने का कि जहां पे कि एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, हेल्थ, इन सब इंफ्रास्ट्रक्चर को यूरोपियन यूनियन सपोर्ट करेगी पूरी दुनिया में, जिससे कि दुनिया बेहतर बन सके। यहाँ ये भी आप जान लीजिए कि उर्सला वॉन डर लेन जो ये कथन कह रही हैं ग्लोबल गेटवे स्ट्रेटजी की, ये हैं कौन? ये प्रेसिडेंट है यूरोपियन कमीशन के। यूरोपियन कमीशन क्या है? यूरोपियन यूनियन का गवर्नमेंट। तो समझ लीजिए कि एक तरह से यूरोपियन यूनियन की हेड यदि कोई बोले तो यही है उर्सला वॉन डर लेन। अब यदि इंडिया के न्यूज पे चलें तो इंडिया एशियन ज्वाइंट जो है नेवल या मैरीटाइम एक्सरसाइज <clears throat> हुआ है अभी, कहाँ हुआ है? ये दो जगह हुआ, एक तो चांगी नेवल एयरबेस है सिंगापुर में 2 से 4 मई को हुआ, और फिर जो है साउथ चाइना सी में जो कि चाइना जिसमें अपनी दखल रखता है वहां 7 से 8 मई को हुआ। तो ये दोनों ही सही है, इंपॉर्टेंट है, जान लीजिए। आपको पता है कि इंडिया एशियन का कितना पुराना पार्टनरशिप है, 30 साल से ज्यादा हो चुका है, हम उसके स्ट्रैटेजिक पार्टनर हैं। इंडियाज रैंक जो latest release world freedom index हुआ कितना हुआ, इस पे खासा विवाद भी इंडिया में हो गया। इंडिया इसको नहीं मानता और मानना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोगों के रैंक को जो है 161 रखा गया है, एक सौ नवासी कंट्री में। समझिए कि हम लोग हम लोग अफगानिस्तान और पाकिस्तान से भी नीचे हैं। क्या आप इसको मान सकते हैं कि अफगानिस्तान में जितनी प्रेस फ्रीडम है उतनी भी इंडिया में नहीं है? ऐसा कोई नहीं मान सकता है। अब पता नहीं इन्होंने किस बेसिस पे किया, थोड़ी कंट्रोवर्सी हो जाती है। अभी है क्या कि जो लिबरल वर्ल्ड है जिसके नेतृत्व यूएसए करता है, वो थोड़ा इंडिया पे थोड़ा ज़्यादा हार्श है इस कारण से, क्योंकि यहाँ राइट विंग की गवर्नमेंट है और उनको फील होता है और वो नैरेटिव भी क्रिएट करते हैं। मैंने कभी नैरेटिव बताया भी चैट जीपीटी के थ्रू कि यहाँ पे जो मुस्लिम हैं, ईसाई हैं, सिख हैं, वो उनके साथ अच्छा व्यवहार इंडियन गवर्नमेंट या इंडियन डिस्पेंसेशन नहीं करती है। ये बात को जो है एक नैरेट किया जाता है, उसी के तहत हो सकता है कि, और कई बार रिपोर्ट भी आते हैं कि ये रिपोर्टर को जेल डाल दिया गया, उसको जेल डाल दिया गया, उस पर बैन लगाया गया, ये किया गया। इन सब के चलते हो सकता है कि बीबीसी पे जो अभी कुछ कार्रवाई हुई थी उसको भी बहुत निगेटिव ढंग से जो है वेस्टर्न वर्ल्ड ने लिया है। तो ये जो पब्लिश करते हैं रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, आरएसएफ करके जो है एक संस्था है, और ये संस्था कहाँ बेस्ड है? पेरिस फ्रांस में है। और ये 2002 से जो है ये लाते हैं world freedom, world press freedom index, okay, world sorry press छूट गया है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, और उसमें इंडिया को उन्होंने काफी नीचे इस बार रैंक कर दिया है। अब चलिए इस पे आगे विवाद हो सकता है, डिबेट हो सकता है। Which article empower Supreme Court to issue order decree to meet the end of complete justice irrespective of the existing statute law? अभी क्या हुआ, ये दूसरी बार ऐसा हुआ है पिछले एक डेढ़ सालों में कि सुप्रीम कोर्ट ने एक सुपर पावर का यूज किया जो उसको आर्टिकल 150, 142 देता है। ये आर्टिकल ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट कोई भी ऑर्डर पास कर सकता है जस्टिस को मीट करने के लिए केस उनके पास कोई लाया जाए तो। इसका मतलब क्या होता है, जैसे आपको एग्जांपल से मैं बताता हूं कि अभी एक डाइवोर्स का केस आया, 25 साल से पति पत्नी अलग रह रहे थे, मल्टीपल केसेस कर रहे थे, लेकिन नीचे की अदालत जो है उनको डाइवोर्स नहीं दे रही थी, ये कहते हुए कि कोई क्रूएलिटी प्रूव नहीं होता। अब इंडिया में क्या है, जो लॉ, जो हिंदू मैरिज एक्ट है उसकी सेक्शन 13 के तहत डाइवोर्स तभी आपको मिल सकता है जबकि कोई भी कपल में से एक कोई दूसरे पे जुल्म करता हो, मतलब क्रूएलिटी करता हो। और क्रूएलिटी की परिभाषा जो है बहुत वेग है, वो जज के इस पे मर्जी पे है कि किसको क्रूएलिटी समझे। तो बहुत डिफिकल्ट होता है क्रूएलिटी प्रूफ करना, इसके लिए तलाक मिलना मुश्किल होता है क्योंकि शादी को बचाना एक परम धर्म माना जाता है इवन इंडियन सोसाइटी में जजेस के लिए भी जो फैमिली कोर्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि क्रूएलिटी नहीं भी प्रूफ होता है तो चलो हम दोनों को तलाक दे देते हैं इस बेसिस पे कि इतने दिनों से ये लोग अलग अलग रह रहे हैं और लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, तो क्या मतलब है, चलिए क्रूएलिटी प्रूव नहीं हुआ, तो लॉ के अनुसार डिसीजन नहीं हुई, इसमें कोई कानून है ही नहीं कि आप क्रूएलिटी के बगैर कोई आप दे सकते हो डाइवोर्स। लेकिन उन्होंने अपने पावर का 142 को यूज किया, तो 142 वो पावर देती है कि यदि कोई लॉ नहीं भी स्पष्ट है किसी बारे में तो जस्टिस को मीट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट कोई भी ऑर्डर दे सकती है और उसको सबको मानना होगा। आर्टिकल 142 सुपर पावर, और इसी पावर को यूज करते हुए पिछले साल इन्होंने पेरीवेलन जो थे जो राजीव गांधी हत्याकांड के आरोपी थे उनको भी जो है मुक्ति इन्होंने दे दी थी इतने साल जेल से रहने के चलते। तो ये वाला पढ़ लीजिए न्यूज इसी बेसिस पे। रिसेंट जो राइट हुए मणिपुर में बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। हम लोग नॉर्थ ईस्ट के बारे में थोड़ी कम जानकारी रखते हैं, हम लोगों के पटल से जो है वो गायब रहता है, लेकिन वहाँ पे जो ह्यूमन त्रासदी हुई है उसकी कोई अंत नहीं है। लोग कितने लोग कंट्री से बाहर गए, म्यांमार की तरफ चले गए और कितने विस्थापित हुए, कितने लोग डरे हुए हैं, भागे हुए हैं। तो मैं ये जस्ट सिंपल पूछ रहा हूँ, आप तो नेट पे जाके बहुत पढ़ सकते हैं या टीवी में आपने देखा होगा किस दो इथनिक ग्रुप के बीच की ये बेसिकली क्लास थी। तो एक वहाँ पे मैटी हैं जो कि ट्राइबल हैं और कुकी वहाँ के लोकल इथनिक है। नागा कुकी में पहले लड़ाई होती थी, कुकी वहाँ के लोकल ट्राइब हैं और ये जो है पहाड़ी ट्राइब है। इन ये लोग सिंह टाइटल रखते हैं। जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं कुछ बीरेन सिंह नाम है, वो भी मैटी है। तो मैटी और कुकी के बीच की ये लड़ाई है और कुकी लोग अपने को सन ऑफ the soil मानते हैं, मैटी बेचारे सोचते हैं कि हम तो पहाड़ों पे हैं, हमको उपेक्षित रखा गया है। मैटी अभी काफ़ी एजर्ट कर रही है गवर्नमेंट एंड अदर्स में क्योंकि उसके चीफ मिनिस्टर हैं और उनको काफ़ी जो है रिजर्वेशन एंड अदर दिया गया है। उनको एसटी मानते हुए जो है जो रिजर्वेशन की ताकीद की गई थी अभी एक ऑर्डर में, उसके अगेंस्ट में कुकी लोग भड़क गए कि ये हमें तो बिल्कुल सेकेंड दर्जे के नागरिक हो जाएंगे और दोनों में लड़ाई हो गई। C two ninety five transport aircraft काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए क्योंकि ये बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट होता है ट्रांसपोर्ट करने के लिए, मालवाहक जहाज कह लीजिए। और ये इंडिया में अब मैन्युफैक्चर होने लगा वडोदरा गुजरात में, जो टाटा की एक एयरक्राफ्ट की फैक्ट्री बनाई उन्होंने और उन्होंने एयरबस फ्रांस के साथ में एक कंसोर्टियम बनाया और टाटा एयरबस कंसोर्टियम इसको बना रही है और इसका अभी इंडिया ने लॉन्च भी किया है प्रधानमंत्री ने। तो ये एक इंपॉर्टेंट बन जाता है कि इंडिया थोड़ी इसमें सेल्फ रिलायंट हो सकती है। अब यहाँ चीता आप देख पाते हैं, चीता आपको पता है नामीबिया से लाए गए, बहुत सारे चीता दो खेप में प्रधानमंत्री ने देश को ये उपहार दिया और ये जो है एक पार्क में छोड़े गए, कुछ चीते इसमें मर गए तो न्यूज़ बन गया। अब मैं पूछ रहा हूँ ये किस पार्क में ये सारे चीते छोड़े गए थे? उन्होंने कुछ वहाँ पे शायद बच्चों बच्चों को भी जन्म दिया है, सबको इस टाइप की न्यूज़ भी आई थी। तो ये जो है कूनो नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश में, एमपी में, याद रखिएगा एमपी में। आ, अभी दिल्ली सरकार ने एक बहुत इंटरेस्टिंग घोषणा की, इस पर मैं ये न्यूज बना रहा हूँ। पिंक पार्क हम लाएंगे ढाई सौ, ये न्यूज देख लीजिए। ये पिंक पार्क है क्या? यस, केवल वुमेन के लिए, इसमें मेल कोई एंट्री बंद रहेगी, उसमें वो सारे फैसिलिटी रहेंगे जो वुमेन के लिए होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि वुमेन जो है पार्क में बहुत ज़्यादा सेफ कई बार फील नहीं करती हैं, क्योंकि अर्ली आवर में आप वॉक ले रहे हैं, आपको टॉयलेट जाना है एंड ऑल, सब मेल भी हैं और कई तरह के लोग पार्क में होते हैं, पब्लिक पार्क में। तो वुमेन ओनली यदि होता है, वुमेन गार्ड्स होते हैं, तो एक बहुत अच्छी सिक्योरिटी फीलिंग दिल्ली में आएगी और लोग खुल करके अपने पार्क में एंजॉय वुमेन कर पाएंगे। Good step. With which country India signed early progress trade agreement EPTA before signing uh, SEPA, मतलब कंप्रीहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। ये सबसे बड़ा एग्रीमेंट होता है, मतलब ये यदि एग्रीमेंट किसी कंट्री के साथ हमने कर लिया तो उसके साथ ट्रेड सबसे अच्छे शर्तों पे होता है दोनों कंट्री में, मतलब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, इसको सेपा कहते हैं। लेकिन सेपा के पहले जो है एक Progress, early progress trade agreement जिसमें कि सेपा से ठीक पहले की जो कंसेशन है वो दी जा रही है, ये इंडिया ने साइन किया है कनाडा के साथ अभी, और अब बहुत जल्द लगता है कि सितंबर अक्टूबर में ये जो है सेपा साइन कर लेंगे। तो कनाडा चौथी ऐसी कंट्री होगी जिसके साथ इंडिया साइन करेगा सेपा। ये एग्जाम में पूछा जाता है इंडिया ने सेपा किसके किसके साथ साइन किया, जापान, साउथ कोरिया और यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ तो मई जो है 2022 में किया है, तो एक ही साल हुए हैं इसके, ये दोनों तो 2009-10 में किया था। तो चौथा कंट्री शायद कनाडा बन सकता है। इसके अलावा इंडिया ऑस्ट्रेलिया और ईयू से भी जो है वो सेपा की तरफ आगे बढ़ रहा है, यूके के साथ भी ध्यान रखिएगा। So dear student, thank you very much. मैं इसको लेट ला रहा हूँ इसके लिए सॉरी, लेकिन यदि वीडियो आपको पसंद आया हो, जरूर आएगा पसंद, तो आप इसको शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। और यदि आप CUET PG या इवन UGC NET इन सब की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी PGET की, CPET, Odisha, AMU others की, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्टिल क्रैश कोर्स के फॉर्म में ये कन्वर्ट हो चुका है। नॉमिनल कॉस्ट पे आपकी, आपको जो इसमें फ़ायदे मिलते हैं मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बताने की जरूरत नहीं है। यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो name and Telegram mobile number आप इस ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। यदि नहीं तो आपके लिए सेकंड बेस्ट ऑप्शन ये है कि 1500 MCQ की बुक ले लें, और ये तो मैंने गलत लिखा है, ये इसको भूल जाइए, ये तो SAU अब खत्म हो गया। आप CUET PG Guide ले लीजिए, CUET PG Guide, उसकी जो लिंक आपको मिल जाएगी, क्लिकेबल लिंक डिस्क्रिप्शन में। ये दोनों बुक आपके लिए CUET PG Guide और 1500 MCQ काफा, काफ़ी आपको हेल्प करेगा CUET PG में, AMU में, CPET, even UGC NET exam के लिए भी। चलिए फिर मिलेंगे, इस बार कोशिश करेंगे टाइम से लाने की, 16 मई से लेके 31 मई के बीच की। तब तक के लिए विदा।